आज के वीडियो में मैं आपके लिए एक बहुत ही पोटेंट, बहुत ही powerful anti aging skin tightening natural retinol से भरा हुआ एक बोटॉक्स फेस वॉश लेकर आई हूँ, जो डेफिनेटली आप दुनिया में कोई भी फेस वॉशेस यूज़ करते हैं, यूज़ करके देख लीजिए। और ये फेस वॉश जो आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करी हूँ, खाली सात दिन तक आप मॉर्निंग और नाइट इसको यूज़ करके देखिए, आप अपनी स्किन में एक अमेजिंग ट्रांसफॉर्मेशन देखेंगे। ये आपकी स्किन के सारे एजिंग के साइंस को कंट्रोल करता है, चाहे वो रिंकल्स हो, Lines हो, एज स्पॉट्स हो, किसी भी तरह के निशान हो, दाग धब्बे हो आपकी स्किन पर, ये सारे ही एजिंग के साइंस को टारगेट करता है। इसमें रेटिनॉल है, नेचुरल फॉर्म का vitamin c है, विटामिन ई है, एसेंशियल fatty acids और बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपकी मैच्योर स्किन को, एजिंग स्किन को ज़रूरत है। तो डेफिनेटली ये फेस वॉश चेकआउट करिए। Hi friends, I am Preeti और आप सबका बहुत ही बहुत ही वार्म welcome है इस चैनल पर। जब भी कभी आप अपनी स्किन में, अपने फेस में एजिंग का पहला साइन देखते हैं, वो पहली रिंकल, पहली लाइन देखते हैं, तो आप क्या करने को सोचते हैं? डेफिनेटली आप सोचते हैं कि मैं अपने स्किन केयर के प्रोडक्ट्स चेंज करूं। आप ऐसी फेस क्रीम्स, ऐसे फेस वॉशेस, ऐसे सिरम्स, ऐसे ऑयल्स ढूंढने लग जाते हैं जो कि आपकी एजिंग को कंट्रोल करें और, और wrinkles और Lines नहीं डेवलप होने दें, राइट? अब जब तक आप सिरम क्रीम की बात कर रहे हैं तो डेफिनेटली ऐसी बहुत सारी सिरम्स होती हैं, क्रीम्स होती हैं, ऑयल्स होते हैं जो आपकी एजिंग को रिवर्स भी कर सकते हैं अगर वो अर्ली एजिंग के साइन हैं, और आगे एजिंग के प्रोसेस को काफ़ी डिले भी कर सकते हैं। लेकिन जहां तक हम फेस वॉश की बात करते हैं तो वैसे तो हर एक ब्रांड ने मार्केट में anti aging face washes की लाइन लगा दी है, लेकिन ट्रस्ट मी, अगर आप मेरे वर्ड पर ट्रस्ट करते हैं तो दुनिया में ऐसा कोई फेस वॉश, ऐसा कोई फोमिंग फेस वॉश बना ही नहीं है जो आपकी एजिंग को कंट्रोल कर सके। तो ये जितने भी फेस वॉशेस जो लादर बनाते हैं और फेस वॉशेस के नाम पर मार्केट में हैं, इनमें से कोई भी फेस वॉश आपकी स्किन में Lines और wrinkles को रिवर्स नहीं कर सकता है। इसका एक सिंपल सा लॉजिक है कि जब भी आप अपने फेस को वॉश करते हैं तो आप मुश्किल से पंद्रह से बीस सेकेंड, हार्डली फिफ्टीन ट्वेंटी सेकेंड्स के लिए इसको अपने फेस पर रब करते हैं और फिर वॉश कर देते हैं। तो क्या फिफ्टीन ट्वेंटी सेकेंड में ऐसी कोई चीज़ जो आप फेस पर लगाते हैं और तुरंत ही धो देते हैं, वॉश कर देते हैं, क्या वो आपकी wrinkles और Lines को कंट्रोल कर सकती हैं? ऐसा हो ही नहीं सकता, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। इसीलिए आजकल पुराना जो ट्रेंड है वो वापस आ रहा है। जब फेस वॉश को पाउडर्स के फॉर्म में इस्तेमाल किया जाता था, हजारों सालों पहले आयुर्वेदा यही बोलता था कि डिफरेंट टाइप के पाउडर्स होते हैं, ऐसे आयुर्वेदिक हर्ब्स होती हैं, ऐसे इंग्रेडिएंट्स होते हैं जिनका पाउडर बना करके आप स्टोर कर लीजिए और इनको यूज़ करिए in the form of face wash. तो आज के वीडियो में मैं आपके लिए एक ऐसा अमेजिंग ऐसा रेटिनॉल से भरा हुआ anti aging skin tightening botox face wash powder आपको बनाना सिखा रही हूँ, जिसको बनाना बहुत ही आसान है। पाँच मिनट में आप बना सकते हैं, छः महीने के लिए स्टॉक कर सकते हैं। इससे अच्छी क्या बात है। और इसको जितनी बार भी आपको फेस वॉश करना है वैसे फेस वॉश कर सकते हैं। तो इस फेस वॉश को बनाने के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे पहला इंग्रेडिएंट हमको चाहिए, वो हमको चाहिए hibiscus powder या गुड़हल के फूल का पाउडर। ये बहुत ही आसानी से मिल जाता है, इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दी है अगर आपको नहीं मिलता है तो। तो ये आपको लेना है two tablespoon two tablespoon of hibiscus powder आपको एक बड़ी सी कांच की बोल में लेना है। Hibiscus को आयुर्वेदा और मेडिकल साइंस दोनों ही स्टैंप लगा चुकी है as natural botox for your skin. इसमें कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो आपके wrinkles को काफ़ी हद तक कंट्रोल करती हैं, Collagen को बढ़ाती हैं, Collagen प्रोडक्शन को इंक्रीज करती हैं। तो अब इसके बाद जो हमको दूसरा नेचुरल रेटिनॉल चाहिए वो वही इंग्रेडिएंट चाहिए जो मैंने अपनी पूरी anti Aging series में आपको बताया था, और ये है बाकुचियोल। तो हमको चाहिए बाकुचियोल पाउडर। इस बाकुचियोल पाउडर में नेचुरल रेटिनॉल होता है। ये रेटिनॉल का एक नेचुरल प्लांट बेस्ड ऑल्टरनेटिव होता है। तो बहुत सारे ब्रांड्स आजकल बाकुचियोल को अपनी क्रीम्स और सिरम्स के फॉर्म में यूज़ कर रहे हैं। तो हमारा जो आज का फेस वॉश है, हम उसी बाकुचियोल पाउडर को यूज़ कर रहे हैं। ये बाकुची सीड्स का पाउडर होता है जो आपको मिल जाता है आसानी से, ऑनलाइन मिल जाता है। इसकी लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दी है। तो हमने two tablespoon hibiscus powder के साथ में डाला two tablespoon of bakuchi powder. अब इसके बाद में जो तीसरा इंग्रेडिएंट हमको चाहिए वो भी मैंने अपने चैनल पर काफ़ी बार आपको बताया है, यह है फ्लैक्स सीड का पाउडर। फ्लैक्स सीड में essential fatty acids omega three, omega six, omega nine fatty acids होती हैं और ये फैटी एसिड्स आपके स्किन को अंदर से मॉइस्चराइज करती हैं, अंदर से आपकी स्किन में Collagen को बूस्ट करती हैं। तो फ्लैक्स सीड एक ऐसा इंग्रेडिएंट है जो अगर आप खाते हैं और लगाते हैं, दोनों ही तरह से आपके स्किन के लिए एक नेचुरल स्किन टाइटनिंग एजेंट होता है। तो इसका आपको पाउडर बनाना है, एकदम फाइन पाउडर बना करके वन टेबल स्पून पाउडर आप इसमें ऐड करिए। अब इसके बाद हमको चाहिए अपने एज स्पॉट्स को कंट्रोल करने के लिए कोई ऐसा इंग्रेडिएंट जो बहुत ही पोटेंट इंग्रेडिएंट हो, because जब आपकी एजिंग होती है तो आपकी एजिंग के साथ साथ एज स्पॉट्स, डिफरेंट तरह के मार्क्स आने लग जाते हैं स्किन पर, और उसको कंट्रोल करता है नटमेग या जायफल। इसको आपको पाउडर के फॉर्म में यूज़ करना है, around one teaspoon of nutmeg powder. तो बहुत ही आसानी से क्रश हो जाता है। क्रश होने के बाद में पाउडर फॉर्म में बना लीजिए और वन टीस्पून इसमें आप ऐड करिए। इसके बाद में आपने बहुत बार देखा होगा कि आजकल बहुत सारी ऐसी क्रीम्स आ गई हैं जो anti aging क्रीम्स हैं सैफरॉन और सैंडलवुड के बेस पर। मैंने खुद ने अपने चैनल पर आपको सैफरॉन और सैंडलवुड की बहुत सारी anti Aging क्रीम्स के बारे में बताया हुआ है। तो इसके बाद में डेफिनेटली आप समझ गए होंगे हमको लेना है सैफरॉन और सैंडलवुड। तो आपको लेना है around one teaspoon of saffron या फिर केसर और वन टेबल स्पून ऑफ चंदन पाउडर या सैंडलवुड पाउडर। ये दोनों ही इंग्रेडिएंट्स आपकी स्किन का खाना होते हैं, फूड होते हैं। ये आपकी स्किन में मार्क्स, निशान को तो लाइट करते ही हैं, साथ में स्किन को मॉइस्चराइजिंग प्रॉपर्टीज़ देते हैं, कोलेजन बूस्टिंग प्रॉपर्टीज़ देते हैं। इसीलिए इनको सारी कंपनीज यूज़ करती हैं अपनी सीरम्स और अपनी क्रीम्स में। अब इसके बाद हमको चाहिए four tablespoon of red lentil या मसूर दाल का पाउडर। मसूर दाल या रेड लेंटिल एक anti ageing skin tightening skin lightening natural bleaching दाल होती है। इसमें इतनी सारी पोटेंट क्वालिटीज़ होती हैं, तो इसको आपको लेना है अराउंड फोर टेबल स्पून इन सारे मिक्सचर के साथ में। तो इसको आप मार्केट से ले सकते हैं और इसको ग्राइंडर में ग्राइंड कर सकते हैं। खाली आपको ध्यान ये रखना है कि जब आप इसको ग्राइंड करेंगे तो बहुत ही फाइन पाउडर आपको बनाना है, बिकॉज हम फेस वॉश बना रहे हैं। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए, बिकॉज ये पाउडर्स के फॉर्म में है, तो एटलीस्ट दो से तीन मिनट तक अच्छे से इनको मिक्स करके एक एयर टाइट कांच के जार में, कंटेनर में स्टॉक करके रखिए अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो। अगर आप इसको मानसून के टाइम में बना रहे हैं तो डेफिनेटली आपको एयर टाइट कंटेनर में ही सील करके रखना चाहिए। इसको यूज़ करने के लिए अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आप इसको फ्रेश मलाई का लीजिए वन टीस्पून अपनी रोज़ के अकॉर्डिंग, थोड़ा सा उसमें आप रॉ मिल्क या कर्ड डालिए, थोड़ा सा लेमन डालिए, मिक्स करिए, बन गया आपका फेस वॉश। ऑयली स्किन वाले इसको मिक्स करने के लिए कर्ड यूज़ कर सकते हैं और थोड़ा सा few drops of lemon juice उसमें ऐड कर सकते हैं। कैसे इस्तेमाल करना है, अब क्योंकि इसमें सारी बहुत ही नरिशिंग प्रॉपर्टीज़ हैं तो आप इसको दो तीन मिनट के लिए, अगर बहुत ही अच्छा है तो पाँच मिनट के लिए, उससे ज़्यादा छोड़ सकते हैं तो दस मिनट के लिए छोड़ दीजिए फेस पर। और उसके बाद में आप इसको हल्के हल्के हाथ से स्क्रब करते हुए, जैसे आप फेस वॉश करते हैं सिमिलरली बिल्कुल एग्जैक्टली उसी तरह से आप इसको यूज़ करके वॉश कर सकते हैं। इसको अगर आप सात दिन तक रेगुलरली यूज़ करते हैं, इसको आप लाइफ लॉन्ग यूज़ करिए, लेकिन मैं सेवन डेज़ पर इसलिए एम्फेसाइज कर रही हूँ कि अगर आप रेगुलरली यूज़ करते हैं तो आप खुद ही देखेंगे आपकी स्किन कितनी ब्राइट हो गई है, स्मूथ हो गई है। तो डेफिनेटली इसको बनाइए, अपना आकर फीडबैक मुझसे ज़रूर शेयर करिएगा और बताइएगा कि आपको कैसा लगा, इसका इफेक्ट कैसा लगा। अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो जाने से पहले सब्सक्राइब करके जाइएगा, बेल आइकन ऑल पर ज़रूर हिट कर दीजिएगा। वीडियो थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा है, अच्छा लगा है तो लाइक करके जाइएगा, बिकॉज आपका एक लाइक मुझे बहुत मोटिवेटेड रखता है। Thank you so very much for watching. See you soon in my next video.